Hello everyone, welcome to GK nice. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में कवर करेंगे बाल विकास और शिक्षा शास्त्र से संबंधित 30 महत्वपूर्ण question जो आपके UPTET EXAM 2019 के लिए आप बहुत ही हेल्प करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। तो पहला question है, पीआईजी मुख्य रूप से किसके अध्ययन के लिए जाने जाते हैं? important question है। तो ये जाने जाते हैं आपके संज्ञानात्मक विकास के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, किसके लिए? संज्ञानात्मक विकास के लिए जाने जाते हैं। और आपको और बता दें, संज्ञानात्मक विकास की कुछ और अवस्थाएं हैं। नंबर एक अवस्था इसकी संवेदी पेशी अवस्था, नंबर दो पूर्व सक्रियात्मक अवस्था, नंबर तीन मृत सक्रियात्मक अवस्था और नंबर चार औपचारिक सक्रियात्मक की अवस्था। ये चार अवस्था संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत आती हैं और इनका अध्ययन किया था पीएजी ने। ठीक है ना, तो ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट question है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पर जो सही आंसर बनेगा वह बनेगा ऑप्शन सी, वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का शोधन है। ये बिल्कुल गलत है। ये जो होता है आपका वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का पूर्ण योग होता है, ठीक है ना, ना कि शोधन होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट question है, सीखने के पठार के निराकरण के लिए क्या नहीं करना चाहिए? तो उसके लिए दंड नहीं, दंडित नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट question है, क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी स्किनर, ठीक है ना। तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा स्किनर। नेक्स्ट question है, प्रयास और भूल सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। तो फ्रेंड्स सही आंसर इस question का होगा आपका ऑप्शन ए थर्नडाइक, ठीक है ना। थर्नडाइक प्रयास और भूल सिद्धांत के प्रतिपादक है। नेक्स्ट question है, संज्ञानात्मक विकास जिसका अध्ययन पीएजी ने किया है, इसकी चार चरण है, यानी चार अवस्था है। संवेदी पेशीय अवस्था, पूर्व सक्रियात्मक अवस्था, स्थूल सक्रियात्मक अवस्था तथा औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था की पहचान की गई है। तो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी पीआईजी, ठीक है ना। नेक्स्ट question है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का नियम नहीं है? तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा आपका तनाव का नियम, ऑप्शन बी सही आंसर होगा। तनाव का नियम सीखने का नियम नहीं है। बाकी तीनों तत्परता, प्रभाव और आभास का नियम, ये तीनों क्या है? सीखने के नियम है, ठीक है ना। और ये जो दिए हैं आपके थर्नडाइक ने दिए हैं। किसने दिए हैं? थर्नडाइक ने। तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम, आभास का नियम, ये तीनों नियम किसने दिए हैं? थर्नडाइक ने। नेक्स्ट question है, सीखने से संबंधित प्रतिक्रिया सिद्धांत में पावलोव ने प्रयोग किया। तो सीखने के से संबंधित जो प्रतिक्रिया सिद्धांत था उसमें प्रयोग किया था इसने कुत्ते का। किसका? कुत्ते का प्रयोग किया था पावलोव ने, ठीक है ना। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा।
नेक्स्ट question है, सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। तो फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा इस question का ऑप्शन बी कोहलर ने, ठीक है ना। और इन्होंने जो इसके प्रयोग में किया था, एक भूखे चिंपैंजी का प्रयोग किया था, ठीक है ना। सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत में जो प्रयोग किया था कोहलर ने, वो एक भूखे चिंपैंजी बंदर का प्रयोग किया था, ठीक है ना। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट question है, कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया है। तो फ्रेंड्स question का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रेरणा, ठीक है। नेक्स्ट question है, किस अधिगम मनोवैज्ञानिक ने बल सॉरी बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व नहीं दिया है? तो फ्रेंड्स सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा गुथरी ने। किसने? गुथरी ने अधिगम मानव विज्ञान और बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व नहीं दिया है, ठीक है। नेक्स्ट question है, क्रोध व भय प्रकार है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी संवेग के, ठीक है ना। तो क्रोध व भय संवेग के प्रकार नहीं है, ऑप्शन बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट question है, दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी अनुकरण, ठीक है ना। नेक्स्ट question है, सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी तत्परता का नियम, ठीक है ना। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट question है, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी, ठीक है ना। और सीखने की प्रक्रिया के प्रभाव प्रभावित करने वाले कारक मैं आपको बता दूं दस कारक हैं, ठीक है ना। पूर्व अधिगम, विषय वस्तु का स्वरूप, विषय के प्रति मनोवृत्ति, सीखने की इच्छा, सीखने की विधि, अभिप्रेरणा, अनुवांशिकता, वातावरण, प्रशिक्षण और प्रशंसा एवं निंदा, ये सभी क्या में आते हैं आपके, ये सीखने की प्रक्रिया में आते हैं, ठीक है ना। तो सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन डी ये सभी। नेक्स्ट question है, शेष अवस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए मूल प्रवृत्त्यात्मक, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट question है, निम्न में कौन सा सृजनात्मक से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी मितव्ययता, ठीक है ना। ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर होगा जो सृजनात्मकता से संबंधित नहीं है, बाकी तीन इससे संबंधित हैं। नेक्स्ट question है, व्यवहार में होने वाले स्थायी परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं को कहते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सीखना, ठीक है। तो ये जो एक कथन है, ठीक है ना, ये किसने कहा था? ये कहा था जेपी गिलफोर्ड ने, ठीक है ना। इन्होंने क्या कहा था? अभ्यास के कारण व्यवहार में आया कोई भी परिवर्तन अधिगम सीखना होता है, ठीक है ना। तो व्यवहार में होने वाले स्थायी परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं वे क्या कहलाते हैं? सीखना कहलाते हैं। तो ये कहा था जेपी गिलफोर्ड ने, ठीक है ना। नेक्स्ट question है, मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला को किसने स्थापित किया था? important question है, तो सही आंसर हो जाएगा आपका डब्ल्यू वुंट ने। किसने? डब्ल्यू वुंट ने। और इन्होंने जो इसका जो इसकी स्थापना की थी वो अठारह सौ सेवेंटी नाइन में की थी, ठीक है ना। किसमें की थी? अठारह सौ सेवेंटी नाइन में स्थापित की थी और जर्मन में की थी, ठीक है ना। कहाँ पर? जर्मन में। नेक्स्ट question है, गेस्टाल्ट मानव विज्ञान की आधारशिला किसने रखी थी? तो फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मैक्स वर्दाइमर, ठीक है ना। और इन्होंने जो इसकी आधारशिला रखी थी 1912 में रखी थी। कब रखी थी? 1912 में। गेस्टाल्ट मानव विज्ञान की आधारशिला 1912 में मैक्स वर्दाइमर ने रखी थी, ठीक है ना। नेक्स्ट question है, कक्षा पाँच के न्यून दृष्टि वाले बच्चों को, तो यहाँ पर जो सही आंसर है ऑप्शन पढ़ के ही पता लगेगा। निम्न स्तर के कार्यों के लिए माफ़ करना उचित है, उसके दैनिक कार्य में उसके माता पिता तथा मित्रों को सहायता करनी चाहिए, कक्षा में सामान्य रूप से बर्ताव करना चाहिए एवं ऑडियो सीडी के जरिए सहायता प्रदान करनी चाहिए, कक्षा में विशेष बर्ताव करना चाहिए। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी, ठीक है ना। तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट question है, श्यामपट्ट को शिक्षण सामग्री के किस समूह के अंतर्गत शामिल किया जा सकता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दृश्य साधन, ठीक है ना। दृश्य साधन के समूह में यहाँ पर शामिल किया जा सकता है। नेक्स्ट question है, निम्न में कौन सा शिक्षण कुशलता से संबंधित है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। श्यामपट्ट पर लिखना, प्रश्नों को हल करना, प्रश्न पूछना, ये सभी आपके क्या में आएगा, शिक्षण कुशलता से संबंधित है। और इसके अलावा स्पष्टीकरण कौशल, प्रतिपुष्टि कौशल, प्रश्न कौशल, ये सभी क्या इसी में आते हैं, ठीक है ना, किसमें? शिक्षण कुशलता में। नेक्स्ट question है, अभिकर्मक योज्यता अधिगम का प्रत्यय किसने दिया था? तो important question है, तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी स्किनर ने दिया था, ठीक है ना। ये अधिगम जो दिया था ये स्किनर ने दिया था। नेक्स्ट question है, व्यवहारिक क्षमताओं में वह सापेक्ष स्थायी परिवर्तन जो कि प्रबल अभ्यास का परिणाम होता है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अधिगम कहते हैं, ठीक है ना। क्या कहते हैं? अधिगम, ऑप्शन ए सही आंसर होगा।
नेक्स्ट question है, आपको अपनी कक्षा में दो मंद बुद्धि बच्चों को बैठाने के लिए बोला गया है, आप क्या करेंगे? ठीक है, उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में ग्रहण करने से इनकार करेंगे, प्रधानाध्यापक को उन्हें किसी और कक्षा में जो कि मंद बुद्धि बालकों के लिए विशेष रूप से चिन्हित है में बैठने के लिए बोलेंगे, ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने का तरीका सिखाएंगे या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने की आ, का तरीका यहाँ पर आप सिखाएंगे, ठीक है ना। तो ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट question है, प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक है क्योंकि, तो यहाँ पर ऑप्शन को पढ़ के ही पता चलेगा। यह बच्चों को अनुशासित बनाने में सहायता करता है, परीक्षा में परिणाम में उन्नति होती है, यह बच्चों को अभिप्रेरित करने के लिए सुविधाजनक तरीका बन जाता है, यह बच्चों को व्यवहार को समझने में और शिक्षक की सहायता करता है। यानी कि सही आंसर होगा ऑप्शन डी, यह बच्चों के व्यवहार को समझने में शिक्षक की सहायता करता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट question है, संवेग का कौन सा सिद्धांत इस विचार को मानता है कि संवेगात्मक अनुभव संवेगात्मक व्यवहार पर आधारित है? तो ये किस सिद्धांत ने कहा है? तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका जेम्स लेंग सिद्धांत ने ऐसा कहा है, ठीक है ना। तो इसी सिद्धांत पर आधारित है, ऑप्शन ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट question है, श्यामपट्ट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? अच्छी लिखावट, लेखन में स्पष्टता, बड़े अक्षरों में लिखना, छोटे अक्षरों में लिखना। तो यहाँ पर सही आंसर होगा लेखन में स्पष्टता, ठीक है ना। तो सही आंसर ऑप्शन बी होगी, लेखन में स्पष्टता श्यामपट्ट पर लिखते हुए सबसे महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। नेक्स्ट question है, विद्यालय में विद्यार्थियों को कैसे अभिप्रेरित करना उचित है? चुने गए अध्ययन द्वारा, प्रासंगिक अध्ययन द्वारा, गहन अध्ययन द्वारा, सहस्वर अधिगम द्वारा। तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, सहस्वर अधिगम द्वारा। तो ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर बाल शिक्षा शास्त्र और बाल विज्ञान से संबंधित तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को कवर किया, जो बेहद ही important थे आपके UPTET EXAM में आपकी बहुत ही हेल्प करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो का अंत तक और लास्ट लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि important question है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.